जालंधर के एक निजी होटल में नीमा जालंधर की मासिंग संगोश्टी का योचन डॉक्टर सत्वीर सिंखे धक्षता में किया गया जिसमें NHS अस्पताल के मुख्य सीनियर डॉक्टर शुभांग अगरवाल डॉक्टर नरेंदरपाल डॉक्टर साहिल सरीन डॉक्टर विनी चितकारा नियूरो सर्जन भी उपस्तित रहे सरप्रथम भगवान धनवत्री जी का पूचन किया गया जिसके बाद सचीव डॉक्टर नीरच कालरा ने आई हुए नीमा सदस्यों का स्वागत किया जुरान मुख्य वक्ताओं को समरीती चेन देकर सनमानित भी किया गया डॉक का संचालन डॉक्टर विनिता गो स्वामी ने बहुत खुबी से किया डॉक्टर संजीव धवन ने नीमा के फंड्स एकठा करने में महत्तव पूरन भूमी का निभाई इस संगोष्टी में नीमा के सभी वरक के सदस्यों ने बढ़ चड़कर अपनी उपस्तिती का एसास कर अंतमे राश्ट्य गान के साथ मिटिंग का समापन हुआ इस सबसर पर डॉक्टर के एस राना, डॉक्टर पवन वशेष्ट, डॉक्टर सतीश शर्मा, डॉक्टर आई-पी-स सेठी, डॉक्टर आशु चोप्रा, डॉक्टर आजीव धवन, डॉक्टर विपुल ककर, डॉक के फाइनल येर के विद्यार्थियों ने भाग लिया, जाल अंधर से हल्चल के लिए कैमरामेंट जो तेंदर की रिपोर्ट, डॉक्टर शुभांग अगरवाल जेड़े की रोबोटिक नीज सर्जरी दे माहर है, उनने बहुत वदिया तरीके नल दसेया, कि कि में गोड़ पर उनने दसेया, कि आज एकल यांग एज दे विच वी ऑस्ट्री अर्थ्राइटिस होनी शुरू हो गई है, डियो टू खाना पीना और कई चीज़ां हो दिया जेड़े नल ऐचीज़ां बहुत अर्ली होने शुरू हो गई हैं और कि वे अनू अपर ठीकर से, बहुत सोने के तरीके नाल सानुदर सेया, मैं डॉक्र विनीत महाजन, मैं एनने चैस हॉस्पिटल चे चैस स्पेशलिस्ट हैं, और अज असी नीमा जलंदर ते नाल एक मीटिंग करना आए है, ते फॉर्चन होटल दे विच, एंड असी अज गल करांगे कि चैस्टियां प्रॉब्लम स से बारे, प्लस सरजरी, पेडियाट्रिक्स ते हाड दियां प्रॉब्लम से बारे इनना डिस्कस करा, और चैस ते विचा सी जिवें दमा, ते स्मोकिंग, टीबी बारे जड़े कॉमन फैक्स ने, जड़े पेशिंट ओपीडी चांदे ने उस चीजां बारे लेटेस्ट टे प्लिक नोगे देना चाहने है, कॉस्ट टा एफेक्टिव इस करके कॉस्ट एफेक्टिव हो जानदा है कि जिनना खर्चा उनना नूँ बाच हॉस्पिटल दे स्टे दे लग जानदा है, उस तो काट खर्चे दे विच आज कल याप्रस्कोबिक सरजरी हो जान दिया, ओपन टाइम जद सारे लोगी लेजर करना लग जानगे फेरे भी सस्ती हो जाएगी, पुरानी ट्रीटमें नई ट्रीटमेंट में फरक यह है कि जो पेशेंट्स हैं उनके लिए ज्यादा लेस पेइनफुल होती है, उनकी रिकवरी जल्दी होती है, कॉम्प्लिकेशन रेट कम हो होती है, वून इंफेक्शन नहीं होती है, तो इसलिए यह पेशेंट फ्रेंडली एक सरजरी है, डाइट दा बहुत जाद एफेक्ट पहेंदा है, क्योंकि गट इम्मिनटी भी होंदी है, जचे बच्चे नों कई बच्चे नों कई कई 14-14 दिन तक बच्चे नों डस्त होना चाहिए है, यूजली अपा पेरेंट्स नों भी कहन दे है, कि हफ्ते चाहिए कदी बार ला खाना है, वो बच्चे नों तुसी कर्वास हो देए, अगर रोज ही रोज बच्चा बाहर कुर कुरे, स्पाइसी चीजा खाना है, एक गट इम्मिनटी नों भी कट कर दा है, बच्चे नों कारदे अंदर ही कोई मोडिफिकेशन करके कारदा ही खाना बना के दिता जागा है,